अयोध्या पुलिस के ट्रक ट्राइवर के काड़ नामे का खुलासा हुआ ट्राइवर ने अपने दोस्तों के साथ ट्रॉक में 250 कुंटल चीनी लोटकर बिहार के लिए निकला था लेकिन यह चीनी से बरे ट्रॉक बिहार नहीं पहुंची बलकि ट्रक ड्राइवर ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर रास्ते में ही चीनी को बेच लिया जब चीनी बिहार नहीं पहुची तो ट्रांसपोर्टर ने मुकतमा दर्श करा कर मामले की छानबीन करवाई पुलिस ने मामले में दोलों को गिरफतार कर ट्रकवा बची होई एक साथ बोड़ी चीनी बरामत कर ली जबकि बेची गई होई चीनी की कीमत में से असी हजार आथ सो रुपई बरामत कर ली है वहीं इस मामले में तीन अभियोगत अभी भी फरार हैं पुलिस के मुताबिक ट्रट डाइबर वक्लीनर गॉंडा के मनकापुर चीनी मिल से 250 कुंटर चीनी लाट कर बिहार के लिए निकले। लेकिन रास्ते में ही गॉंडा के पकड़ी बजार में वैपार को एक लाग सतर हजार में चीनी बेच दी। जो चीनी गंतव इस्थान पर नहीं पहुची तो पुलिस ने मामले की चान बीन करती हुए गॉंडा के ही दो लोगों को गिरफतार कर लिया। गिरफतार किये गए अभियुक्त की निशान देही पर 160 बोरी चीनी वह 80,800 रुपे बरामत कर लिया। गॉंडा के ही तीन अभियुक्त इस मामले में अभी भी फराद चल रही है। इसके बाद जो है जब ये चीनी गंतबे तक नहीं पहुंची तब ट्रांस्पोर्टर की द्वारा सिकायत की गई और इस पर टीम को लगाया गया। इसमें एक डीसियम पर जो चीनी थी वह बरामत हुई है और 80,800 रूपे जो चीनी उसमें कुछ चीनी बेचे थे वह बरामत हुई है। और डीसियम भी बरामत हुई है इसमें ठाना कोतवाली में अभियोग पंजिक्रित है और अभिक्टगन के वृद्धु जो है प्रभावी विदिक्कार्जवाई की जा रहे है। दो लोग ग्रफतार किये गए हैं जो यहां सहर छेत्र के ही रहने वाले हैं और इनके निशादेही से ही जो है वो रूपे आल 80,800 मरामत हुआ है जो ग्रफतार यहां सहर रहे हैं।